नमस्कार, स्वागत है आपका news7 bharat में। मैं हूं pradeep maurya और आप देख रहे हैं news7 bharat. एक सवाल लगातार लोगों के द्वारा पूछा जा रहा था कि कौन है Bodhisattva Tara. मैं बार बार इस टॉपिक को बताता हूं, लेकिन आज विधिवत आपको क्लियर करूंगा कि कौन है Bodhisattva Tara या Bodhisattva Tara कौन है, या फिर बोधिसत्व तारा को किस तरीके से पाखंडियों ने दुर्गा के रूप में बदल दिया, कन्वर्ट कर दिया। इन सभी बातों पे आज विस्तृत तरीके से विश्लेषण किया जाएगा। निवेदन है वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। मैं कुछ फोटोग्राफ आपको दिखा रहा हूं और उसके बारे में मैं डिटेल में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इस Bodhisattva Tara की मूर्तियों को बदला गया। अब ये मैप आप देखिए, कहानी शुरू होती है यहां से। ये पाल साम्राज्य है। पाल साम्राज्य यहाँ जो आप बंगाल, पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और यहाँ पाकिस्तान तक ये जो पाल साम्राज्य देख रहे हैं, एक्चुअल में इसी समय महायान से वज्रयान जब बना था तो महायान और वज्रयान इसी समय पे फल फूल रहा था, खूब ज्यादा फल फूल रहा था। और वज्रयान शाखा में एक महिला बोधिसत्व को बनाया गया और इस महिला बोधिसत्व को बाद में पाखंडियों ने दुर्गा कैसे घोषित कर दिया। अच्छा, ये बात समझने वाली, अब मैं आपको यहाँ पे ये भी बता देता हूँ कि यहाँ पे जब आप देखेंगे ना तो सिर्फ इन क्षेत्रों में जो ये दिख रहा है ना आपको, यहाँ पे पश्चिम बंगाल से लेके बांग्लादेश से लेके और ये उत्तर प्रदेश, बिहार और यहाँ हरियाणा, पंजाब और कुछ हिस्सा पाकिस्तान तक, तो ये पाल वंश था और इसी में मैक्सिमम वज्रयान अपने चरम पर था। और इसी वज्रयान की शाखा में, वज्रयान तो आप जानते ही हैं बुद्ध धर्म में, जैसे पहला जो शाखा था उसका नाम था थेरवाद यानी हीयान, दूसरा जो बना उसका नाम था महायान, और उसके बाद महायान में ही अलग अलग शाखा बने, तो महायान के बाद जो शाखा बनी उसका नाम था वज्रयान। तो वज्रयान इस समय खूब फल फूल रहा था, पाल साम्राज्य में खूब फल फूल रहा था और इसी समय पे बोधिसत्व तारा, महिला बोधिसत्व का मूर्ति बनाना शुरू हुआ था। तो अब ये जो आप देखेंगे ना पूरा भारत का मैप, आपको इन्हीं हिस्सों में दुर्गा, काली और अन्य देवियों का जो प्रतिरूप या प्रारूप आपको देखने को मिलेगा वो इन्हीं क्षेत्रों में मिलेगा। आपको भारत के यहाँ निचले क्षेत्रों में देखने के लिए नहीं मिलेगा या यदा कदा ही मिलेगा। तो जो यह पाल वंश में जो बोधिसत्व तारा को बनाया जा रहा था, पाल साम्राज्य समाप्त होने के बाद जब श्रमण संस्कृति पर ब्राह्मणी संस्कृति हावी होने लगी, तो यहां पर हुआ क्या कि जितनी भी बोधिसत्व तारा की मूर्तियां थीं वो सबको कन्वर्ट कर दिया गया। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूं, आप बहुत सारी मूर्तियों को ऐसे देख पाएंगे। यह देखिए, यह बोधिसत्व तारा की मूर्ति है, आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए, अगर कोई अनजान व्यक्ति देखेगा तो यही कहेगा कि यह दुर्गा की मूर्ति है, लेकिन यहाँ पे ऊपर आप देखिए तो भूमि स्पर्श मुद्रा में गौतम बुद्ध की मूर्ति बनी हुई है। बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ देख सकते हैं। यह buddhism की मूर्ति है, लेकिन अनाड़ियों को यह कुछ और ही समझ में आता है। यह बोधिसत्व तारा की मूर्ति है जो कि इस समय ब्रिटिश म्यूजियम में इंग्लैंड में रखा हुआ है। यहां आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहां देख सकते हैं यह बोधिसत्व तारा। मैं बहुत सारी उस समय की मूर्तियों को दिखाने का कोशिश कर रहा हूं, आप देखते जाइए। यह ब्रिटिश म्यूजियम में रखा हुआ है बोधिसत्व तारा का। ये है। इस फोटोग्राफ को, इस मूर्ति को देखिए आप। यहाँ पे ये जो सिंबल बना हुआ है ना, लोगों को भ्रमित करता है कि एक महिला है जो एक राक्षस रूपी इस पुरुष की हत्या कर रही है। और यहाँ पे बहुत सारे हाथों में यहाँ धनुष है, यहाँ तलवार है, यहाँ कटार है, यहाँ चक्र है, अलग अलग चीजें हैं। तो यह buddhism में इसलिए बनाया जाता था कि महिला सशक्तिकरण, क्योंकि महिला लाचार नहीं है, महिला इतनी मजबूत है कि उसके ऊपर हो रहे अत्याचार के खिलाफ वह आवाज उठा सकती है। इसको समझाने के लिए बुद्ध धर्म के जो वज्रयान शाखा के लोग थे वो बनाते थे। अन्य अन्य मूर्तियों को मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ आप देख सकते हैं, यह बोधिसत्व तारा की मूर्ति है, यह देख सकते हैं। बहुत सारी मूर्तियां मैं आपको दिखा रहा हूं यहाँ पे। यह देखिए, यह बोधिसत्व तारा की मूर्ति है। ध्यान से देखिए, आप बिल्कुल समझ पाएंगे कि क्या हुआ है बौद्ध विरासत के साथ। ये बोधिसत्व तारा की मूर्ति है, यहाँ पे देख सकते हैं।
ये बोधिसत्व तारा, ये बोधिसत्व तारा, ये बोधिसत्व तारा। अगर आप इतना देखेंगे तो आपको लगेगा कि यह कोई देवी देवता है, लेकिन जब आप इस पूरे स्ट्रक्चर पर नजर डालेंगे और जब यहाँ पे आप ऊपर देखिए, यहाँ पे भूमि स्पर्श मुद्रा में गौतम बुद्ध की मूर्ति बनी हुई है। तो साफ साफ यह स्ट्रक्चर बनाया जाता था बोधिसत्व तारा के लिए या अन्य अनेक बोधिसत्वों के लिए। यहां पर देखिए, यहां पर देखिए। अच्छा, ये वज्रयान का जो सिंबल है ना, इसको पहचान लीजिए। एक्चुअल में यह जो जहां भी ये सिंबल दिखे आप पूरी तरीके से कंफर्म हो जाइएगा कि यह बुद्ध धर्म से संबंधित धरोहर है। क्योंकि कोई भी स्ट्रक्चर बनता था तो जो वज्रयान के लोग थे, महायान के जो लोग थे, यह अपना सिंबल बना देते थे। ऊपर जाएगा फिर इधर निकला रहेगा और फिर इधर निकला रहेगा। तो इस पे जरूर ध्यान दीजिएगा और भ्रमित मत होइएगा। अब यहां पे आप देखिए, यहां पे ये हाथ में धनुष है, तलवार है, अलग अलग चीजें, और यहाँ पे स्तूप बने हुए हैं, स्तूप के सिंबल्स बने हुए हैं। यह बोधिसत्व तारा है। यहाँ भी ये देखिए बोधिसत्व तारा का स्ट्रक्चर यहाँ बना हुआ है। ऊपर सिद्धार्थ गौतम बुद्ध का यहाँ पे बना हुआ है। और आगे यह भी बोधिसत्व है, यह बोधिसत्व तारा, यह भी आप देख सकते हैं। यहाँ भी बोधिसत्व तारा, यहाँ पे भूमि स्पर्श मुद्रा में गौतम बुद्ध का यहाँ पे बना हुआ है स्ट्रक्चर। मूर्तियों को पहचानना जान लीजिए, क्योंकि इन्हीं मूर्तियों को कन्वर्ट करके पाल साम्राज्य के बाद, काफी बाद बदल के और दुर्गा के रूप में जहां जहां इनके टेम्पल्स होते थे उन सभी टेम्पल्स को पाखंडियों ने कन्वर्ट कर दिया दुर्गा मंदिरों में, और अलग अलग तरह तरह की कथा कहानियों को गढ़कर, कहीं खून यहाँ गिरा था तो ये बना, कहीं खून वहां गिरा था तो ये बना, और लोगों को भ्रमित किए हुए हैं। साफ साफ यहाँ पे आपको दिखेगा यह सभी बोधिसत्व तारा की मूर्तियां हैं। बहुत ही बखूबी आप देख पाएंगे यहाँ पे ये बोधिसत्व तारा की मूर्तियां हैं जो मैं आपको दिखाने का कोशिश कर रहा हूं। यहां देखें तो इन्हीं बोधिसत्व तारा की मूर्तियों को, बोधिसत्व मंजूश्री की मूर्तियों को किस प्रकार बदला गया, यह देखिए। यह ब्रिटिश म्यूजियम में बोधिसत्व तारा की बहुत ही प्राचीन मूर्ति रखी हुई है, मैं दिखा रहा हूं आपको। यह ब्रिटिश म्यूजियम में है, इंग्लैंड में। तो इसको आप देख सकते हैं, यह बोधिसत्व तारा की मूर्तियां हैं।
इन मूर्तियों का निर्माण लोगों को समझाने और सिखाने के लिए होता था कि किस तरीके से महिलाएं कमजोर नहीं हैं, महिलाएं भी मजबूत हैं, और वह यह सिंबल बनाकर लोगों को सिखाते थे और समझाते थे। बाद में पाखंडियों ने इन्हीं मूर्तियों को कन्वर्ट करके अलग-अलग देवियों का रूप बना दिया। बहुत सारी मूर्तियों को मैं आपको दिखा रहा हूं, यहाँ आप देख पा रहे होंगे यह स्ट्रक्चर और किस तरीके से यहाँ पे कन्वर्ट किया गया। यह देखिए, यह बोधिसत्व तारा की मूर्तियां हैं। यह देखिए, यहाँ पर बोधिसत्व तारा की मूर्तियां हैं। यह देखिए। तो मैं बहुत गहराई में नहीं जाऊंगा, दशहरा या फिर किस तरीके से क्या हुआ, ऐसा कुछ कहने का वो नहीं मतलब बनता है। यह देखिए बोधिसत्व तारा की मूर्ति है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना सुंदर बनाया गया है। और यह देखिए कितना सुंदर प्रतिमा बनाया गया है बोधिसत्व तारा का। बोधिसत्व तारा ही दुर्गा हैं, इस बात की पुष्टि हो चुकी है और क्लियर तरीके से आज भी मैं कहता हूं कि बोधिसत्व तारा ही दुर्गा हैं और बोधिसत्व तारा को ही दुर्गा बनाया गया है। मेरे मित्रों, निवेदन है आपसे कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करके हमारा उत्साह जरूर बढ़ाया करिए और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और एक और निवेदन करना चाहूँगा आपसे कि हमारा एक और चैनल है सेहॉक, सेहॉक को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। हमारा इस तरह से न्यूज़ बनाने का मतलब किसी के भावनाओं को आहत पहुंचाना नहीं है। हम किसी भी जाति धर्म विशेष के खिलाफ नहीं हैं। हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि भारत की जो मूल विरासत है, भारत वह प्राचीन भारत जो पूर्व काल से था, आदिकाल से जो था, वही भारत, वही विश्वगुरु भारत क्यों ना बनाया जाए। वही शिक्षा, वही बुद्ध का ज्ञान और बुद्ध के वजह से जिस प्रकार भारत विश्वगुरु बना था, तब क्यों ना हम फिर से भारत को विश्वगुरु बनाएं, वह सम्राट अशोक का भारत बनाएं, विश्व विजेता भारत बनाएं। इसके लिए आपको या हमको भारत की मूल विरासत को समझना होगा और जब अब हम समझेंगे तभी हम उसको आगे क्रियान्वित कर पाएंगे। इसके लिए लगातार हम प्रयास कर रहे हैं और लगातार आप भी इस मुहिम से जुड़िए।